सुरुवात से भारती जन्ता पार्टी से जुड़े रहने दे बाद प्रत्याशी दो निर्दली लड़ना पड़ ला है अच्छा है कि हमारे भाजपा पार्टी के जो इसमें प्रदान मंत्री है नरग्र मोदी जी और उत्तर प्रदेश सरकार में आधितनाथ योगी जी जी उन्होंने साब फर्मान जारी किया था कि रिष्टेदारों को नातेदारों को लोगों को टिकट नहीं दे शांचद और व विवस्था सुधर जाती हैं चाब लूसों को टिकट देने से हमारे पाटी का बहुत ज्यादा नुक्सा अस्तर उन्हें मिला है जिनुका मतलब चहरा जो है परचित नहीं था उनका पार्टी में कोई अस्थुत नहीं था काली वो पार्टी का चाब लूसी करने के आधार संगठन नाम वहां भेज रहा है तो इनको तिकड़ दीजिए तो उनको किनारे कर दिया जा रहा है वह अपना गोती बेठा रहे है और जब चुना हो रहेंगे तो संगठन वालों को दोस्त देंगे कि नहीं आप लोग इसे हार रहे है जनता देख रही है आज इसी का कारण है कि मुर्ली मनवार जोसी जी सांसत्य यहां पर संकर प्रसाद जैसवाल जी थे किस 35 साल से भाजपा यहां मेर है मेरा नाम सरोज देवी है पती आनंद कुमार गान यह पहली बार आप महिला से चनल रड़ नहीं है जो जो पहुंच नहीं पाई है जैसे ब्रिद्धा पेंसन हुआ बच्चों की जो इस मुद्धे पर सब ध्यान में तो उठाएं दे जी तो यानि आपका में विश्य ध्या सब्सक्राइब नहीं है तो महिलाएं बहुत आवे बढ़ रहे हैं ऐसी स्थिति में आप इत्पती होकर अपनी पत्नी दिले वोट मांग रहे हैं अपनी पत्नी दिले लड़ाई लड़ रहे हैं तीन समस्यों पर ज़्यादा विश्य ध्याने हैं कि अभी तब इस्थितियां जो है दैनी बनी हुई है इसलिए कि सरकार हमारे जो है वो इतनी योजनाय दे रहे हैं उस योजनाओं पर ठीक से सही तरीखे से देखी काम नहीं किया जा रहा है इतनी योजनाय और जैसा सर हमें पता चला था सुत्रों से कि आप सम्र से भी सहमती रखना आपस में विवस्ताय बनाना यह सत्य यही होना में चाहिए इंसानियत ऐसे स्थिति में अपनी पत्नीदा सपोर्ट पेसे दर हैं जनता से अपिल कर रहे हैं जनता हमको और दे कर जितनी समस्याय हैं हम लोग उसको संशत तक पोचाए कर उसको निदान करें उस सबस्याय में गरीब कश्बे के लोग ज़्यादा परसा नगर निकाए चुनाप को लेकर लाइव टीवी एक्सप्रेस का खास कारिकरम यूपी का अपना नगर में देखिए प्रत्याशियों की खास माच्ची वराणसी के हर वाड में पहुंची लाइव टीवी एक्सप्रेस की टीम सरोज देवी बनाएंगी अलाइपुर वाड नमर 60 को एक सुन्दर वाड जमीनी इस तर से करेंगी समस्याओं का समाधान जनता की पहली पसंद बन रही हैं सरोज देवी वाडे को करना ही नहीं उनको पूरा करना ही हमारा लक्ष सत्ता में आते ही न ठकेंगे न रुकेंगे बस जनता का ही काम करेंगे हर इस तर से जनता को देंगे इमानदारी का परिचे वारानसी अलाईपूर वाड नमर 60 निर्दली पारशत प्रत्याशी से सम्वादादा बरजेश दिवेदी ने की खास बात चीत वारानसी से अलाईपूर वाड नमर 60 निर्दली प्रत्याशी सरोज देवी कर रही हैं दाविदारी वारानसी से निर्दली प्रत्याशी सरोज पत्ति आनंद कुमार ने चुनाप की तैयारी की बताई हाकिकत आपते च्छेतर में तौन-Tौन से समस्या हैं जिन तो आप उठाना चाहती है जिन तो आप सुझाना चाहती राषते रास्ते हो पानी हो यह विवस्ताइब सरकार की योजना जो पहुंच नहीं पाई है जैसे ब्रिद्धा, पेंसन हुआ, बच्चों की जो इस मुद्धे पे सब ध्यान देंगे तो इस मुद्धे पे आप ध्यान cabbage माहम तो हम आप से ये पुश्च न चाहते हैं ते जैसे रास्ते होए, बिशली होए और बुंतरो थी में चीज आप समस्या बता रही है ति बुंतरो तो आवास नहीं मिलते हैं और एक सबसे बड़ी बाती है ति जो विवस्थाएं बाहर से आती हैं वो आते आते धीरे धीरे यहां पहुश नहीं पाती है तो इन तो आप तहां पर उठाना चाते हो संसत भवन में इन तो उठाएं दे हैं जी तो यानि आपता में विसेज ध्यान जो है बुंतरो पे है जी और बाढ़ की समस्या भी आती है तो हम सुनीता दीवे देवी जी से हमारी बात हो रही थी आप हम आप तो सरोज देवी जी से अब हम आप तो मिलाते हैं इनते पती आन कर चादी मिल मुझी है तो महिला है बहुत आधे बड़ रही है ऐसी इस्तिती में आप फपती होते अपनी पतनी तिले समस्या वहस्या पर है कतिन नहीं वह रहो चाहल हो है या वाल नंबर साथ में यूँक्त है अभी तब इस्तितियां जो है दैनी बनी हुई है इसलिए कि सरकार हमारी जो है वो इतनी योजनाओं दे रहे हैं उस योजनाओं पर ठीक से सही तरीके से काम नहीं किया जा रहा है इतनी योजनाओं अगर सरकार दे रही है तो इसमें जो है सभी लोग को सही सही राय दे के योजनाओं को आगे बलान चाहिए और जैसा सर हमें पता चला था सुत्रों से ती आप संग से भी जुड़े हुएं आस और से जुड़े हैं जी आरेसस में हूँ कर उसको निदान करें उस समस्याएं में गरीब कस्वे के लोग ज्यादा परसान है उन्हें इतनी सरकार को योजनाओं को गरीब में पहुचना बहुचना बोला थी यहां पर बुंकरों की बड़ी समस्या हैं तो यह इस पर आप ज़रा बताना चाहिए नहीं है बुंकरों की दो सर्मारा एक प्रस्शन के जैसे पर इस होती है डी आप ते पास आप जीटते हैं तो ऐसे प्यरोसे तो आप तैसे काम रखेंगे बरिश्यों को काम रखेंगे सर एक कही जगा से बजट नहीं आता है उसमें बहुत तरीक तरीकाएं होती हैं अगर उस तरीके से हम लोग काम करेंगे तो चारो तरह से बजट निकालके अपने वार्ड को सुरच्चीत अच्छा बनाने का पूरा प्रियास करेंगे सुनेरा वार्ड बनने जा रहा है जीतने के बाद हम लोग का पहला कदम यही रहेगा कि इस वार्ड की सारी समस्चाओं पर दीरे दीरे कारे करते हुए उसको संपूर्ण रूप से सही बनाना है यह सारी समस्याओं को आप जड़ से जो है सुल्याइं में बिल्कुल सर उसमें एक पढ़ाई भी है सबसे बड़ी बात सिच्चा के लिए जो सरकारी स्कूले वगेरा जहां अगर इस वार्ड में चल रही है तो उसमें सभी लोग को गाइड करके सही तरीके सिच्चा परदान भी कराने का परियास कर किया जाएगा तो यह हमारे साथ थे सरोज देवी जी और उनके पती आनन जी तो वार्ड नमबर साथ में इस्तिती ऐसी है तो परिस्तितियां डिस्टर्ब हैं और बुंकरों पे विशेश ध्यान है तो तही न तही महिला होते हुए 33% आरच्छन में एत महिला भावी प्रत्याशी है और इस्तितियां बदलने वाली है यह तो आने लग समय यह बताया था थी वार्ड नमबर साथ एट सपनो दवार्ड बनता है या नहीं बनता है ति वोट है वोट जरूर दीजिये वोट अपना मत छोड़िये और वोट वहाँ दीजिये जो सिच्चित समाज हो बाती जनता जनारदन है बने रही हमारे साथ और देते रही है लाइब टीवी एटसपेस उत्तरप्रदेश जैसा कि आपने अभी देथा थी वाल्ड नंबर साथ में जो है निर्दली प्रत्याशी जी से अभी हमारी बात हुई उन्ते पती से बात हुई हमारी आप हमेद बात और आपसे बताना चाहते है हमें पता ये चला है जो प्रत्याशी यहां से लड़ नहीं है सरो जी वो भा बात से भारती जंता पार्टी से जुड़े रहने थे बाद प्रत्याशी दो निर्दली लड़ना पड़ ला है अच्छा है कि हमारे भाजपा पार्टी के जो इसमें प्रधान मंत्री है नरंद्र मोदी जी और उत्तर प्रदेश सरकार में आधितनाथ योगी जी ने उन्हो में चापलूसों को ज्यादा टिकर्ट दे रहे हैं अपनी छेतर में अपने अपने जगह लिदिन चापलूसों तो टिकर्ट देने से विवस्ताइं सुदर जाती हैं चापलोसों को टिकड देने से हमारे पार्टी का बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है वो अपने चापलोसों को दे रहे हैं उसका जबाद़ देना है जो में पार्टी में कोई अस्तित नहीं था खाली वो पार्टी का चापलोसी करने के आधार पर पा गये हैं और जो संगठन नाम वहां भेज रहा है कि इनको टिकट दीजिए तो उनको किनारे कर दिया जा रहा है वो अपना गोटी बैठा रहे हैं और जब चुना भारेंगे तो संगठन वालों को दोस्त देंगे कि नही पर संकर प्रसाद जैसवाल जी थे 35 साल से भाजपा यहां मेयर है इसके बावजूद भी यह नक्खी घाट मलीन बस्ती है इसमें ज्यादातर मलीन बस्तियां है यहां रोज खाने कमाने वाले लोग हैं बहुत से रोज मर्रा की जिन्दगी जीने वाले हैं यहां के इतनी ब पद्ज्वस्था नहीं कहने को तो सरकार है डबल इंजन की सरकार है लेकिन ये जो बीच के लोग है चुनाव लड़ते आंगे छेतर के समस्याउ से इनको कोई लेना देना नहीं है चापलूस हैं उनके माध्यम से हलो वहां पता करते हैं उन्हीं के आधार पर चलते हैं छेत्र के संगठन का बस्खाली ओट लिए यहां पर आप जैसी चेत्र समस्याओं तो अभी तत सामने लाएं नहीं दिया है चेत्र के समस्याओं जो हैं एक आदमी के करने से कुछ नहीं होता है यानि सिफ हाईवे डिवल्लप्मेंट हुआ है अंदर डिवल्लप्मेंट यह डिवल्लेप्मेंट बस खाले मोधी जी के व सरकारी सिस्टम काम कर रहा है विधायक जी अगिसमें आफगार एग्री होते तो अपने महले में जाते वह पता करते किसको देना है किसको नहीं देना है आप से कहेंगे कि हमारे करकरता ओटे नहीं देते हैं यहां से तो हम ओटे नहीं पाते हैं तो जित्ते कहां से हैं का प पर नहीं है लेकिन यहां कि जनता जो है जनता जनारधन होती है और यह भी मुद्दा सामने आ तो यहां फूल फिलने वाला है या उसी सिर्फ डंठल बचे दी यह तो आने ला समय बताए था फिलाल हमारे साथ बने रही है और देते रहे लाइब टीवी एक्सप्रेस उत्तरप्रदेश तो यह थी लाइब टीवी एक्सप्रेस न्यूस चैनल की कुछ खास कबरे इसी तरह रिंदा खबरों से रूबरू होने के लिए देखते रहे यह लाइब टीवी एक्सप्रेस न्यूस चैनल